मैं रामनिवास आचार्य श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर। आज मैं आपको रूसो की सामान्य इच्छा की विशेषताओं के बारे में बताऊंगा, चर्चा करूंगा। तो इसमें हम देखते हैं कि सामान्य इच्छा को स्पष्ट रूप से समझने के लिए उसकी विशेषताओं का ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक है, जो इस प्रकार से हैं। कुछ इसके कहना चाहिए लक्षण या विशेषताएं हैं, और इसको अच्छी प्रकार से समझने के लिए इन विशेषताओं या लक्षणों का ज्ञान होना अति आवश्यक है। और उसमें पहली विशेषता है अखंडता। सामान्य इच्छा का एक विशेष लक्षण उसकी एकता या अखंडता है। यद्यपि सामान्य इच्छा की एकता में विभिन्नता भी होती है, किंतु विवेक युक्त और बुद्धिजन्य होने के कारण इसमें किसी भी प्रकार का आत्मविरोध नहीं होता है। जैसा कि स्वयं रूसो ने कहा है, रूसो ने एक जगह लिखा है कि सामान्य इच्छा राष्ट्रीय चरित्र में एकता उत्पन्न करती है और उसे स्थिर रखती है। तो सामान्य इच्छा की पहली विशेषता हो गई अखंडता। और अखंडता में ये कहना चाहिए कि विवेक युक्त अखंडता है। सामान्य इच्छा का जो पहला लक्षण अखंडता, और ये सामान्य इच्छा विवेक युक्त और बुद्धिजन्य होने के कारण इसमें किसी प्रकार का अंतर्विरोध नहीं होता है, आत्मविरोध नहीं होता है, और ये राष्ट्रीय चरित्र में एकता स्थापित करती है। तो इस प्रकार से हम पहले लक्षण को यहाँ पर पूरा करते हैं। दूसरा, अदेयता।
इसका तात्पर्य है कि सामान्य इच्छा किन्हीं व्यक्तियों को हस्तांतरित नहीं की जा सकती। इसी आधार पर रूसो कहता है कि सामान्य इच्छा प्रतिनिधियों द्वारा व्यक्त किए जाने के योग्य नहीं होती। रूसो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का उपासक है, जिसमें व्यक्ति स्वयं अपनी इच्छा व्यक्त करते हैं। तो इसका दूसरा लक्षण हो गया अदेयता, अर्थात इसको किसी अन्य व्यक्तियों को हस्तांतरित ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। और प्रतिनिधियों के माध्यम से जो शासन किया जाता है, इसमें इसका प्रतिनिधित्व भी नहीं किया जा सकता। ये प्रतिनिधित्व करने के योग्य नहीं होती है। और इस मायने में कहना चाहिए कि रूसो है वो प्रजातंत्र का पोषक है, उपासक है, क्योंकि उसमें व्यक्ति स्वयं अपनी इच्छा व्यक्त करते हैं और उस इच्छा के अनुसार शासन या शासित होते हैं, शासक या शासित होते हैं। तीसरा है अविच्छेदता। सामान्य इच्छा को प्रभु सत्ता से अलग नहीं किया जा सकता। प्रभु सत्ता सामान्य इच्छा में निहित है और वह इसका प्राण है। जिस प्रकार किसी व्यक्ति के शरीर से उसके प्राण को पृथक, उसके प्राणों को पृथक नहीं किया जा सकता, वैसे ही प्रभु सत्ता से सामान्य इच्छा को अलग करना संभव नहीं है। तो अविच्छेदता, सामान्य इच्छा है वो प्रभु सत्ता से अलग नहीं हो सकती, उसको अलग नहीं किया जा सकता। प्रभु सत्ता सामान्य इच्छा में ही निहित है और प्रभु सत्ता का ये प्राण है। जिस प्रकार किसी व्यक्ति के शरीर से उसके प्राण को अलग नहीं किया जा किया जा सकता, उसी प्रकार से प्रभु सत्ता और सामान्य इच्छा को अलग नहीं किया जा सकता। तो ये तीसरी विशेषता हो गई। चौथी, सर्वोच्च एवं निरंकुश। सामान्य इच्छा का एक लक्षण इसका सर्वोच्च एवं निरंकुश होना है।
इस पर देवीय, प्राकृतिक या परंपरागत नियमों का कोई प्रतिबंध नहीं होता और ये किसी व्यक्ति या व्यक्ति समूह के अधिकारों से भी नियंत्रित नहीं होती। सभी के द्वारा सामान्य इच्छा का पालन किया जाना चाहिए और उन्हें ऐसा करना ही होगा। कोई भी इसकी अवहेलना नहीं कर सकता। तो सामान्य इच्छा है वो सर्वोच्च और निरंकुश। कोई भी किसी भी प्रकार का देवीय, प्राकृतिक या परंपरागत नियम इस सामान्य इच्छा पर प्रतिबंध नहीं लगा सकता। और किसी व्यक्ति या किसी एक व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों के द्वारा भी इसको नियंत्रित नहीं किया जा सकता। ये उनके अधिकार क्षेत्र में नहीं आ सकते। तो इसमें तो यही कहा जा सकता है कि इसका तो पालन ही किया जाना चाहिए और उन्होंने और उन्हें ऐसा करना ही होगा। कोई भी इसकी अवहेलना नहीं कर सकता। तो इस मायने में ये सर्वोच्च भी है और निरंकुश भी है। पांचवा, स्थायी। सामान्य इच्छा किसी प्रकार के भावात्मक आवेशों, आवेगों या सनक का परिणाम नहीं होती, अपितु मानव के जन कल्याण की स्थायी प्रवृत्ति, जन कल्याण की स्थायी प्रकृति और विवेक का परिणाम होती है। लॉर्ड के शब्दों में, वह न तो सार्वजनिक आदेश की आंधियों में मिलती है और न राजनीतिज्ञों की बहकाने वाली बातों में। तो इस प्रकार से ये सामान्य इच्छा है, उसमें स्थायित्व होता है। ये कोई भावनात्मक भावों में बहना, आवेशों में, आवेगों में या सनक का परिणाम नहीं होती है, अपितु जो मानव के जन कल्याण की स्थायी प्रकृति, प्रवृत्ति और विवेक का परिणाम होती है, ये उसको लेकर कार्य करती है। तो इस प्रकार से ये स्थायी होती है। अगला, लोक कल्याणकारी। सामान्य इच्छा व्यक्ति की आदर्श इच्छाओं का योग होती है और व्यक्ति की ये आदर्श इच्छाएँ जन कल्याण से प्रेरित होती हैं। अतः सामान्य इच्छा का लक्ष्य सदैव ही संपूर्ण समाज का कल्याण होता है। तो इसमें ये सामान्य इच्छा है वो व्यक्तियों की आदर्श इच्छाओं का योग होती है और ये आदर्श आदर्श इच्छाएँ व्यक्तिगत इच्छाओं या व्यक्तिगत हितों की पूर्ति का साधन नहीं होती हैं, बल्कि ये संपूर्ण समाज के जन कल्याण से प्रेरित होती हैं। तो इस सामान्य इच्छा का लक्ष्य सदैव ही संपूर्ण समाज का कल्याण होता है तो इस मायने में ये लोक कल्याणकारी होती है। विवेक पर आधारित औचित्यपूर्ण इच्छा, आखिरी, विवेक पर आधारित और औचित्यपूर्ण इच्छा। ये इच्छा किसी प्रकार की भावनाओं पर नहीं, वरन तर्क तथा विवेक पर आधारित होती है। यह संभव है कि सामान्य इच्छा के अंतर्गत की गई सामान्य हित की कल्पना गलत हो, किंतु ये व्यक्तिगत स्वार्थ से भ्रष्ट नहीं होती है। और इसी को ध्यान में रखते हुए रूसो ने कहा है, सामान्य इच्छा सदैव ही विवेकपूर्ण एवं न्यायसंगत होती है, क्योंकि जनता की वाणी वास्तव में ईश्वर की वाणी होती है। तो ये विवेक पर आधारित होती है और औचित्यपूर्ण होती है सामान्य इच्छा। ये आ, आ, समाज हित की, कई बार सामान्य इच्छा के अंतर्गत हम समाज हित की जो बात करते हैं वो गलत हो सकती है, परंतु इसका, इसमें व्यक्तिगत स्वार्थ से प्रेरित या स्वार्थ को लेकर कोई भ्रष्टाचार नहीं होता है। मान लो कोई इस प्रकार का सामान्य हित, सामान्य इच्छा के बड़े संपूर्ण गरिमा के अंतर्गत ही कोई ऐसा कोई समग्र प्रकार से कोई गलती हो जाए, परंतु ये व्यक्तिगत स्तर पर जो हम भ्रष्टाचार करते हैं वो इसमें बिल्कुल नहीं होता है। और जैसे रूसो ने कहा कि ये न्यायसंगत होती है क्योंकि ये सामान्य इच्छा जनता की, संपूर्ण जनता की वाणी होती है और कहते हैं कि संपूर्ण जनता की वाणी वास्तव में ईश्वर की वाणी ही होती है, इसलिए ये सदैव न्याययुक्त, न्यायोचित भी होती है। तो इस प्रकार से आज हमने रूसो की सामान्य इच्छा के सिद्धांत की विशेषताओं को यहाँ पर आ, मैंने आपके सम्मुख रखा, आपने ध्यानपूर्वक सुना और अब मैं यहीं पर मेरी वाणी को विश्राम दूंगा। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।